नमस्कार बच्चों, आज की हमारी कविता जो है नागार्जुन के द्वारा लिखी हुई, यह है danturit muskan। इस कविता में कवि जो है अपने बच्चे की मुस्कान को देखकर बहुत खुश हो रहा है, प्रसन्न हो रहा है, क्योंकि उसके बच्चे के दांत अभी-अभी आए हैं। danturit का यहाँ पर तात्पर्य है कि बच्चों के जो नए नए छोटे छोटे से दांत आ जाते हैं, उनसे देख करके कवि बहुत खुश होकर के यह कविता लिख रहा है और कह रहा है कि तुम्हारी यह danturit muskan मृतक में भी डाल देगी जान, धूली धूसर तुम्हारा ये गात, छोड़कर तालाब मेरी झोपड़ी में खिल रहे जलजात, परस पाकर तुम्हारा ही प्राण पिघलकर जल बन गया होगा कठिन पाषाण। कवि यहाँ पर कहता है, छोटे बच्चे को कह रहा है कि तुम्हारे जो छोटे छोटे से मुंह में सजे हुए दांत हैं, सजावट वाले दांत हैं, वो इतने ताकतवर हैं कि यदि कोई मृत भी है, मरा हुआ भी है, तो उसमें जान आ जाएगी। और तुम्हारे शरीर पर ये धूल धूसर हो गया है, जो मिट्टी लग गई है, उसको देखकर ऐसा लग रहा है कि तालाब में जो कमल खिल रहे थे वो मेरी झोपड़ी में आकर के खिल गए हैं। जलजात यानी कमल का फूल। और ऐसा लग रहा है कि पत्थर भी तुम्हारा स्पर्श पा करके पिघलकर जल बन गया होगा। यहाँ पर क्या कह रहा है कवि बच्चे की तारीफ करते हुए कि मैं तो एक गरीब व्यक्ति हूँ और तुम मेरी झोपड़ी में खिलने वाले कमल हो, और तुम में इतनी शक्ति है कि तुमसे जो स्पर्श पालेगा वह भी पिघल करके पानी बन जाएगा। फिर वह कहता है, छू गया तुमसे कि झरने लगे शेफालिका के फूल, बांस था कि बबूल, तुम मुझे पाए नहीं पहचान, देखते ही रहोगे अनिमेष, थक गए हो, आँख लूँ मैं फिर, क्या हुआ यदि हो सके परिचित ना पहली बार। कहता है कि तुम्हें जैसे ही मैंने छुआ तो शेफालिका के फूल झड़ने लगे। तुम इतने कोमल हो कि मुझे लग रहा है कि तुमसे फूल आ रहे हैं, फूलों की खुशबू तुम में से आ रही है, और मैं तो एक बांस हूँ या बबूल हूँ, क्योंकि बांस और बबूल का पौधा या पेड़ जो होता है बहुत ही कठोर होता है, तो खुद को वह बांस कहता है और कहता है कि या तो मैं बबूल हूँ। तो मुझे ऐसा लगता है कि पहचान नहीं पाए हो, इसलिए लगातार देख रहे हो। अनिमेष यानी लगातार, बिना पलक झपकाए लगातार देखना। कहता है कि तुम लगातार देखते देखते थक गए हो, तो अगर तुम कहो तो मैं तुमसे आंखें फेर लूं।
क्या हुआ जो तुम मुझे पहचान नहीं पाए हो? कोई बात नहीं है, क्योंकि जो छोटा बच्चा होता है बहुत दिनों बाद किसी को देखता है तो पहचान नहीं पाता है। वह बच्चा जो है बहुत ही छोटा सा है, भोला भाला है और सुंदर है और उसकी मुस्कान कवि को अत्यंत प्यारी लग रही है। यहाँ पर कविता में खड़ी बोली का प्रयोग किया गया है और अतुकांत छंद है। अतुकांत छंद किसे कहते हैं? जिसमें जो लाइन पंक्ति होती है उसका अंतिम शब्द मेल नहीं खाता हो, उसे अतुकांत छंद कहते हैं और इसी का इस कविता में प्रयोग किया गया है। सुंदरता की सराहना की गई है और बच्चे की जो भोलापन है और सीधापन है उसके बारे में वर्णन किया गया है। बच्चे का सारा शरीर धूल मिट्टी से भरा हुआ है और उसे वह कमल के फूल के समान लग रहा है। यहाँ पर उसके सुंदर दांतों की सराहना करते हुए कवि खड़ी बोली का प्रयोग करके अतुकांत छंद की शैली में कविता को लिख रहा है। अतिशयोक्ति अलंकार का प्रयोग भी हुआ है कि तुम्हारी यह danturit muskan मृतक में भी डाल देगी जान। अतिशयोक्ति किसे कहते हैं? जिसमें सच्चाई नजर नहीं आए, जिस अलंकार में अतिशय उक्ति की गई हो, यानी अत्यंत बढ़ा चढ़ाकर बात को बताया गया हो, यानी कि मृत व्यक्ति में जान डाल देना संभव नहीं होता है, फिर भी उसने अतिशयोक्ति का प्रयोग करते हुए यह कविता लिखी है। फिर वह कहता है, यदि तुम्हारी माँ ना माध्यम बनी होती आज, यदि तुम्हारी माँ नहीं होती, मैं न सकता देख, मैं न पाता जान, तुम्हारी यह danturit muskan, धन्य तुम माफ़ी तुम्हारी धन्य, चिर प्रवासी मैं इतर में अन्य। कि मैं तो बहुत दिन से लौटा हूँ, मैं भाई बाहर गया हुआ था तो मैं तुम्हें देख नहीं पाया, इसीलिए तुम मुझे जान नहीं पाए हो, क्योंकि मैं काफ़ी समय से काम के सिलसिले में बाहर गया हुआ था। इस अतिथि से प्रिय तुम्हारा क्या रहा संपर्क, तुम तो बहुत छोटे से हो, मेरे प्यारे से बच्चे हो, तो मैं तो बहुत दिनों बाद आया हुआ मेहमान हूँ, इसलिए तुम मुझसे मिल नहीं पाए थे। और मेरे पीछे से तुम्हारी माँ ही उंगलियाँ माँ की कराती रही हैं मधुपर्क, तुम्हें मधुपान कराती रही। देखते तुम इधर कनखी मार और तुम मुझे टेढ़ी टेढ़ी आंखों से जो देख रहे हो, और होती जबकि आंखें चार, और जब हमारी आंखें मिलती हैं दोनों की, तब तुम्हारी यह danturit muskan मुझे लगती बड़े ही छविमान, मुझे बहुत सुंदर तुम्हारी यह मुस्कान लगती है। छोटे बच्चे की क्या आदत होती है कि वो पहले आपको कनखियों से देखता है, नज़रें घुमा कर के देखता है, चुपचाप देखता है, और जब नज़रें मिलती हैं तो वह अपनी नज़रें फिरा लेता है। यह इस भाव का कवि ने अत्यंत सुंदर वर्णन यहाँ पर किया है और वह उसकी इस मुस्कान पर अत्यंत मुग्ध हो गया है। इसमें भी अतुकांत छंद का प्रयोग है। यहाँ पर अनुप्रास अलंकार और चक्षुक बिंब का प्रयोग किया गया है। चक्षुक बिंब किसे कहते हैं? आपके सामने एक चित्र बन जाएगा बच्चे की मुस्कान का, तो वह चक्षुक बिंब जो होता है उसका प्रयोग इस कविता में किया गया है। कवि की, कवि के भाव यहाँ पर क्या हैं? सुंदर दंतावली को देखकर वह मुग्ध हो गया है और बच्चे का पालन पोषण उसकी माँ ने किया है, यह भाव उसमें बताए हैं कविता में कवि ने। यहाँ पर प्रसाद गुण विद्यमान है, वात्सल्य रस है, वात्सल्य रस है और अनुप्रास अलंकार का प्रयोग किया गया है। माना माध्यम मानक्राति मधुपर्क में अनुप्रास अलंकार का प्रयोग किया गया है। मधुपर्क किसे कहते हैं? मधुपर्क जो होता है दूध, दही, घी, शहद और जल, यानी कि दही, घी, शहद, जल और दूध को पांच तत्वों को मिलाकर देवताओं को जो भोग लगाया जाता है उसे मधुपर्क कहते हैं। और यही पंचामृत माँ बच्चे को खिला करके उसे जीवन देती थी और उसे पीछे से पालन पोषण करती थी। कनखी का तात्पर्य यहाँ पर तिरछी निगाह से देखना होता है और अतिथि मेहमान को कहते हैं। तो इस प्रकार से आज मैंने आपको कविता का सारांश बताया है। अगर आपको इसके अन्य वीडियो देखने हैं तो आप प्लेलिस्ट चेक कर लीजिएगा, जो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक प्लेलिस्ट का लिंक दिया है, आप देख करके वो सारी कविता का सभी वीडियोस देख सकते हैं। इसके अलावा क्लास टेन के सभी वीडियोस भी आप उसमें देख सकते हैं।